Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं lump sum versus SIP in the small case. जी हाँ, कि स्मॉल केस के अंदर आपको लमसम में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर एसआईपी के रूप में यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, स्मॉल केस के ऊपर हम लोग सीरीज बना रहे हैं, काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ मेरी प्लेलिस्ट के अंदर जाके देख सकते हैं और हमारे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए गाइस वीडियो करते हैं शुरू। तो गाइस सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि एसआईपी और लमसम के अंदर दोनों के अंदर किसके अंदर ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो देखिए दोनों ही के ही अपने अपने यहाँ पे एडवांटेज है। अगर मैं लमसम की बात करूं, अगर बेसिकली मान लीजिए अगर राइजिंग मार्केट है, मतलब मार्केट बस यूं ही चलता जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, तो उस केस के अंदर गाइस लमसम यहाँ पे बेस्ट स्ट्रेटेजी मानी जाती है। क्यों? क्योंकि मान लीजिए लेट सपोज मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं। सो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे एक स्मॉल केस है टॉप 250 स्टॉक्स, जिसके अंदर दो ईटीएफ्स है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी मैंने मार्केट क्रैश हुआ था उस टाइम पे मैंने इन्वेस्ट किया था। एक मैंने इन्वेस्ट यहाँ पे 20 जुलाई को किया था और एक 27 जुलाई को किया था। अब इसकी अगर मैं परफॉर्मेंस को ट्रैक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के ऊपर मुझे 2.58% का यहाँ पे रिटर्न मिल चुका है। तो गाइस आप देख सकते हैं जब भी यहाँ पे मार्केट क्रैश हुआ तो उस टाइम पे जब मैंने लमसम में इन्वेस्ट किया, जब मुझे पता था कि मार्केट क्रैश होने के बाद में ये अभी राइजिंग स्थिति में है, मतलब मार्केट यूं ही बढ़ता जा रहा है, तो उस केस में गाइस आपकी जो है लमसम जो स्ट्रैटेजी होती है वो बेसिकली यहाँ पे बेटर परफॉर्म करती है एज कंपेयर टू एसआईपी। अब बात करते हैं गाइस एसआईपी की। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, हम लोग हर बार जो है मार्केट को यहाँ पे टाइम नहीं कर सकते हैं। तो एसआईपी में सबसे ज्यादा जो बेनिफिट मिलता है वो होता है रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का। इसके अंदर क्या होता है, मान लीजिए आपने आज यहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया तो आपको मान लीजिए एक पर्टिकुलर मान लीजिए यूनिट मिल गई, उसके बाद में मान लीजिए मार्केट क्रैश हो गया तो आपको और ज्यादा यूनिट्स मिलेगी, मान लीजिए उसके बाद में मार्केट बढ़ गया तो आपको कम यूनिट मिलेगी। तो मतलब ऑन एन एवरेज बेसिकली आपकी जो बेसिकली जो कॉस्टिंग जो होल्डिंग कॉस्ट होती है, जो आपकी बाइंग कॉस्ट होती है, वो यहाँ पे आपकी एवरेज हो जाती है। तो अगर मान लीजिए अगर गाइस मार्केट कभी बढ़ रहा है, कभी उतर रहा है, कभी बढ़ रहा है, कभी उतर रहा है, अगर ऐसी सिचुएशंस है तो वहां पे आपकी एसआईपी जो यहाँ पे बेस्ट मानी जाती है। सेकंड थिंग गाइस, अगर मान लीजिए मार्केट क्रैश भी होता है तो यहाँ अगर, अगर आप एसआईपी के थ्रू यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ज्यादा नुकसान वगैरह नहीं उठाना पड़ता। थर्ड थिंग, एसआईपी आपकी एक हैबिट बन जाती है। जैसे मान लीजिए आप कहीं से लोन लेके, बैंक से लोन लेते हैं तो कैसे ईएमआई हर मंथ चली जाती है, तो एसआईपी भी इसी तरह से बेसिकली एक हैबिट की तरह होती है कि आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ता, अपने आप ही ठीक है अमाउंट यहाँ पे डेबिट हो जाता है कि ठीक है ईएमआई डेबिट हो गई बैंक की, वैसे ही आपकी एसआईपी भी डेबिट हो जाती है। अब गाइस जो एसआईपी वो नो डाउट mutual fund के केस में एकदम बेटर परफॉर्म करती है, लेकिन अभी हम पर्टिकुलरली स्मॉल केस की बात कर रहे हैं। सो गाइस आपको एसआईपी यहाँ पे जितने भी ईटीएफ है, जिन भी जिन स्मॉल केस के अंदर यहाँ पे ईटीएफ है वहां पे आप स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे आपका ऑल वेदर इन्वेस्टिंग हो गया, टॉप 100 स्टॉक हो गया, टॉप 250 स्टॉक्स हो गया, इस टाइप के जितने भी स्मॉल केस है जिसमें ईटीएफ है आपके, वहां पे आप बेसिकली अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस जो सेकंड वाले स्मॉल केस होते हैं जहां पे मान लीजिए ईटीएफ नहीं होते लेकिन उनकी जो रीबैलेंसिंग है वो पूरे साल भर में एक ही बार होती है। जितने भी फ्री स्मॉल केस है जो विनविन कैपिटल बनाता है उसमें आप मैक्सिमम जो आपको स्मॉल केस मिलेंगे आप देखेंगे वहां पे आपको रीबैलेंसिंग साल में एक बार मिलती है। तो गाइस रिसेंटली जब भी वो रीबैलेंस होता है तो उसके अंदर यहाँ पे आप अपनी एसआईपी शुरू कर सकते हैं। उसका बेनिफिट ये होता है, फॉर एन एग्जांपल आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे एक डिविडेंड स्टार करके स्मॉल केस है। ये एक ऐसा स्मॉल केस है जिसके अंदर वो सारी कंपनियां इंक्लूडेड है जो ज्यादा आपको डिविडेंड प्रोवाइड करती है। तो गाइस इस टाइप के स्मॉल केस के अंदर आप एसआईपी इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिससे आपको रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का यहाँ पे बेनिफिट मिल जाएगा, प्लस यहाँ पे आपको डिविडेंड भी मिलता रहेगा। अब गाइस हम लोग बात करते हैं कि स्मॉल केस के अंदर जो एसआईपीज लगती है क्या वो एक पर्टिकुलर अमाउंट की लगती है या एक फिक्स अमाउंट की लगती है। तो गाइस होता क्या है, जो भी आप स्मॉल केस चूज करेंगे साइड में आपको एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट दिखाता है। इसका मतलब है कि इतना अमाउंट तो आपको इसके अंदर इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो प्रोपोर्शनेट रेशियो के अंदर होता है, उसमें जो वेटेज होते हैं वो फिक्स होते हैं, ठीक है। तो आपको जो एसआईपी बनानी है उतने ही मिनिमम अमाउंट की बनानी पड़ेगी। तो गाइस यहाँ पे जो स्मॉल केस है, जो छोटे स्मॉल केस है चार हजार पांच हजार वाले जो ईटीएफ है जिसके अंदर, लेकिन जो प्रीमियम वाले स्मॉल केस है जिसमें पचास हजार, साठ हजार, पचहत्तर हजार इस टाइप के जो स्मॉल केस है उसके अंदर यहाँ पे आप एसआईपी ढंग से नहीं कर पाएंगे और वहां पे आपको लॉस भी हो सकता है। तो गाइस स्पेशली अगर मैं स्मॉल केस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो जितने भी ईटीएफ्स वाले स्मॉल केस है या जो भी वन, आ, पूरे साल भर के अंदर जो रीबैलेंस होते हैं, जो भी फ्रिक्वेंटली रीबैलेंस हुए और उसके बाद में नेक्स्ट ईयर मतलब 2022 के अंदर वो बेसिकली रीबैलेंस होंगे, तो उसके अंदर आप यहाँ पे अपनी एसआईपी यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं। सो गाइस मैंने आपको एक पूरा ओवरव्यू दे दिया SIP versus lump sum investment in the small case. So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very much.